तो आज हम लोग क्लास लेवन पार्ट समुच्च की परशनावली 1.4 का इंट्रॉक्शन पढ़ेंगे तो इसके अंतरगत देखें आज हम लोग वेन आरेक पढ़ेंगे ठीक ना वेन आरेक तो इसको बोलते हैं ये हो गया वेन डाइग्राम ठीक ना तो इसके लिए पहले हम लोग समिस्टी समुच्च एक पढ़ते हैं देखें समिस्टी समिच्च क्या होता है समस्टी समुच्च तो इसको इंगलीज में बोलते हैं इनिवर्सल सेट ठीक ना तो देखें जैसे इसका उदाण सम ले लें जैसे देखें ये रहा एक यूँ ठीक ना कोई एक समुच्च ले लिया यूँ जिसके अंतरगत अब यह लिख लेते हैं, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस ठीना, यहाँ तक ले लिया, और अब देखें, एक ले लेते हैं, एक समुच ए, ए बराबर, एक, दो, तेन ठीना, और एक ले लेते हैं, बी बराबर, चार, पांच, छे, और एक समुच ले लेते हैं, सी बराबर, छे, साथ, आठ, ठीना, और एक और ले लेते हैं, डी बराबर, आठ, नो, दस ठीक ना तो देखें यहां हमने एक चार समुच ले लिये हैं और एक बड़ा समुच यू लिया है ठीक ना अगर इसमें देखा जाये तो समुच एक के सभी अव्यो समुच यू में हैं देखे एक दो तिन एक दो तिन इसी प्रकार समुच बी के सभी अव्यो चार पांच है समुच यू में चार पांच है हैं इसी प्रकार समुच सी के भी छे साथ आठ ठी न ये तीनों समुच अव्यो यू समुच के में भी हैं इसी प्रकार देखे अंतिम जो समुच लिया है ड डीग में अव्यों है आठ नो दस तो यहां भी देखे आठ नो दस उपस्तित है इस प्रकार इसको हम कह सकते हैं कि समुच ए यू का उपसमुच्च है ठीक ना इसके निसकर्स का निकला इसका मतलब यह जो बड़ा यह जो समुच्च लिया है हमने इसके अंतर ही यह सभी समुच्च अंतर गत हो रहे हैं ठीक ना इसके अंदर से यह समुच्च लिया है समुच्च सभी बने हैं तो इसको बोलते हैं देखें अगर कोई समुच्च यह जो समुच्च लिखा है यह हमको जो दिये गए समुच्च है यह समुच्च अगर हमको दिये हुए है अगर यह समुच्च को यह अंतर गत अंतर विष्ट कर रहे हैं देखें अंतर विष्ट ह समा रहे हैं, तो हम इसको बोलेंगे कि ये समिष्टी समुच्य है, ठीना, यूनिवर्सल सेट ये कहलाता है, इस पकार ये समिष्टी समुच्य हो गया, अब देखिए इसके आगे वे नारेक के बारे में बात करेंगे, तो वे नारेक क्या होता है, ठीना, देखिए एक पकार ग्राफ होता है आरेक डाइग्राम है ये जिसके अंत्रगत हम समुच्यों के बीच के संबंधों को दिखाते हैं तो इसमें लिख सकते हैं समुच्यों के के बीच के संबंधों को आरेक के द्वारा निरूपित किया जाता है या परदर्शित किया जाता है ठीक ना अब देखिए चुकि इस आरेक को एक गड़ितक गी थे जॉन वेन ने इस परकार समुच्यों के संबंधों को आरेक में दर्साने में सफल हुए थे इन्हों ने ही इसका आरेक इस वेन आरेक को परतिपाधित किया था इसलिए उनके नाम पर इस आरेक का नाम वेन आरेक रखा गया है ठीक ना, तो अब देखें when r1 में क्या होता है, तो लिखतें इसमें, देखें when r1 में समझ्टिय समुच को ठीक ना, इसको पहले परिभासा लिख लेते हैं, फिर इसके बारे में इसको समझा लेंगे, समस्टी समुच को एक आयत के अंदर बिंदूं द्वारा ठीक ना पहले परिभासा लिख लेते हैं फेस का उदारन के संग अच्छे से समझ में आ जाएगा के अंदर बिंदूं द्वारा एवाम इनके उप समुचियों को उप समुचियों को आयत के अंदर आयत के अंदर सम्वित वक्रों जिसे प्राय ब्रित होते हैं ब्रित के अंदर बिंदूं द्वारा दर्साया जाता है अब देखे इसमें है वे नारग के बारे में बताय गया है वे नारग में क्या होता है समिष्टी समुच जो सबसे बड़ा समुच होता है जिसके अंतरगत और जो समुच अंतरविष्ट होते हैं उसको एक आयत के रूप में यहां एक आयत देखी बना ले हैं यह आयत ठीक ना इसको यहां यू लिख लेते हैं यह समिश्टी यह समुच हुआ को देखे समुच को एक आयत के अंदर बिंदूओं द्वारा तो हम इसको सभी इसके सभी अव्यों को एक बिंदू के द्वारा दिखा लेते हैं तो देखें इस मैं लिख लेते हैं एक बिंदू एक दो तेन एक दो तेन फिर हो गया कहीं भी लिख सकते हैं चार पांच छे साथ आठ नो ये दस ठीना तो यहां बिंदू लगा सकते हैं बिंदू लगा लिया तो बिंदू के द्वारा दिखाते हैं तो यहां बिंदू बिंदू लिख लेते हैं ठीक ना ये हुए ये लिख लिया अब देखें इसके आगे लिखा है आयत के अंदर बिंदू के द्वारा और इनके उपसमूचियों को ठीना आयत के अंदर इसी आयत के अंदर ही संवरित वक्र का मतलब होता है Closed कर्व Closed कर्व हाना मतलब बंध होना चाहिए ऐसा बंध वक्र होना चाहिए और इसमें ज़्यादा तर हम लोग ब्रित ही लेते हैं तो देखी अगर इसमें पहले A को दिखाए इसमें कितने हैं 1,2,3 तो हम इसको ली सकते हैं देखे ये ब्रित बना ले रहे हैं ये देखे ये देखे आजिकर ये लिख लिया ब्रित किससे हो गया 4, 5, 6 तो 4, 5, 6 चार पांच छे हो गया चार पांच छे यहां लिख लेते हैं है ना बिरित बनाने में दिक्कत नहीं होगी चार पांच छे हो गया तो इसको एक हम बना लेंगे तो यह इस प्रकार बना लेंगे ठीना तो इसको भी डाल लेते हैं इसलिए जरूरी नहीं होता है कि सभी उप समूच्यों को बृत के ही रूप में दिखाएं, सरभील अकारका भी हो सकता है, या अंडे अकारका ही होता है, यह बृत हो गया, और यह इस पकार भी ऐसे, इस पकार भी हम इसके उप समूच्यों को दिखा सकते हैं, मगर हम ज्याद इसी समिष्टी समुच के अंदर ही बृत के रूप में इसको उप समुच्यों को दिखा सकते हैं, ठीक ना, तो ये हो गया, तो वे नारेक के अंदर इस प्रकार इनको लिखा जाता है और प्रदर्शित किया जाता है, अब हम लोग पढ़ेंगे मौलिक समुच्य संक्रियाएं, ठीक ना, तो क्या होता है, मतलब इसका होता है बेसिक समुच का मतलब सेट संक्रियाएं को ओपरेशन बोलते हैं, ठीक ना तो ये चार संक्रियाएं होती हैं तो इनमें पहला है देखिए ये पहला होता है सम्मिलन सम्मिलन ठीक न इसको बहुते हैं यूनियन और दुसरा होता है सर्वनिस्ट इंटरसेक्शन बोलते हैं इसको इंटरसेक्शन और तिसरा होता है अंतर दो समुच्चियों का अंतर निकालेंगे इसमें इसको डिफरेंस बोलते हैं ये डिफरेंस और चौथा होता है पूरक है ना समुच्यों का पूरक होता है का पूरक निकालेंगे छी ना तो इसको बोलेंगे compliment off offset ठीक ना तो इसमें पहले हम लोग एक तरह से पहले some million पढ़ेंगे ठीक ना तो इसको million लिग लेते हैं पहले तो देखे इसमें some million पढ़ेंगे तो देखें क्या होता है इसमें सम्मिलन के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा पहले परिभासा लिख लेते हैं लेकिंगे माना माना A और B दो समुच हैं दो समुच है तो समुच समुचियों A और B का सम्मिलन का सम्मिलन वह समुच है जिसमें समुच A के अव्यों समुच A के अव्यों के साथ के साथ B के भी के भी अव्यों हों जबके जबके A और B के B के उभयनिस्थ अव्यों को केवल एक बार केवल एक बार लिखा गया हो लिखा गया हो ठीक ना और इसको लिखेंगे इसे A सम्मिलन B से प्रकट करते हैं प्रकट करते हैं ठीक ना या तो इसको A उनियन बी में इसको यूनियन भी बोलते हैं सम्मिलन भी बोलते हैं तो A उनियन भी या A सम्मिलन भी से प्रकट करते हैं या इस रूप में ऐसे लिखा जाता है ठीक ना जैसे हम एक उदहार लिख लेते हैं देखे एक समूँच्च्च है जिसमें एक दो तेन चार पांच छे चार पांच और छे थी न, ये अव freedoms हैं on बे एक समूँच्च्चे लेक लेते हैं जिसमें 5 6 7 8 है, ठीक न? तो अगर हम इसका A सम्मिलन B निकाले हैं, तो A सम्मिलन B, तो देखें क्या हो जाएगा, तो हम इसमें पहले लिखेंगे, A के सभी अवियों लिख लेते हैं यहाँ पर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और देखें B के अवियों को लिखेंगे, तो चुक्कि देखें 5 अच्छे यहाँ भी है, 5 यहाँ भी है, तो इन दोनों समुच्चों के उभेनिस्ट अवियों हैं, तो इनको हम केवल एक बार लिखेंगे, बाकी, देखें 5 का पुनावित्ती नहीं हुआ, केवल एक बार लिख लिख लिया, अब फिर यह 7 और 8 लिखेंगे, तो इस प्रकार इसका A यूनियन B या A समिलन B प्राप्त होता है, ठीक ना, अब इसके बाद देखेंगे, देखें, ये हो गया, इसको हम लिखेंगे, देखें, मैथमेटिकल रूप में कैसे लिखते हैं इसको, तो देखें, इसको लिखेंगे, यक्स इस प्रकार है, कि यक्स अवियो है A का, ठीक ना, या यक्स अवियो है B का, ठीक ना, तो यहाँ पर A, यक्स A का वियो है, या यक्स B का वियो है, तो इस प्रकार हम इसको समुझ निर्मार रूप में लिख सकते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक ना, तो इसको हम सेट बिल्डर फॉर्म बोलते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म ठीक न तो इसको पहले भी बढ़ाया है इसको बोलते हैं समुच निर्माण रूप ठीक न या इसी को बोलते हैं गड़ती रूप ठीक न मैथमेटिकल फॉर्म बोलते हैं इसको ठीक न या या रूप ठीक न अब देखें इसको हम अगर वेन आरेक में दिखाएं तो देखें एक हम लिख लेता हैं एक आयत बना लिया इसको समिष्टी समुच को निरूपित करने के लिए तो यह आयत बनाया अब इसमें यह आज समिष्टी समुच इसमें A और B को दिखा रहें देखें A और B को और A सम्मिलन B का मतलब होता है जितनी भी A के सभी अवियों को तो हम A के सभी अवियों देखें इसको सेट कर दे रहें यह में जितनी भी A होता है और यह B हो गया तो यह दिखा दिया और फिर इसमें बोलता है कि B के भी सभी अवियों को भी दिखा रहे हैं तो यह देखें B के अवियों को भी दिखा रहे हैं और यह उबहनिस्ट पार्ट है तो उबहनिस्ट पार्ट को केवल एक बार करेंगे तो ये इस प्रकार तो इस प्रकार इसको वेन आरेक में ये union B को इस प्रकार दिखाते हैं अब इसके कुछ गुण धर्मों को देख लेते हैं प्रोपर्टी आफ union पहला है अगर A union B निकाले A sum million B ज्याद करें या B sum million A ज्याद करें दोनों का मान्स बराबर आएगा और इस गुण धर्म को बोलते हैं क्रम वी नी मेता ठीना नियम इसको बोलते हैं commutative law ठीना अब देखें दूसरा नियम देखते हैं इसमें लिखाया A union फिर B union C बराबर ठीना पहले इन दो समुच्चों का union निकालिए फिर इसका A के संग निकालिए या पहले A union B निकाल ली जिए फिर इसके बाद union C करें तो भी मान में कोई फोरक नहीं आएगा ये नियम को बोलते हैं साहचर नियम या साहचरता का नियम ठीक ना नियम इसको बोलते हैं एसोसियेट्यू लौ एसोसियेट्यू लौ ठीक ना अब थार्ड नियम है अगर A में यूनियन में अगर फाई को करें ठीक ना फाई का मतलब रिक्त समूच का और A कोई एक समूच है जो और रिक्त समूच है है ना इसमें कुछ अवेव हैं और ये रिक्त समूच है इसमें कोई अवेव नहीं होता तो ये आता है A तो इसको बोलते हैं तत्समक नियम तो इसको बोलते हैं आइडेन्टिटी लॉ चवथा में हैं अगर ए में ए का ही सम्मिलन करें तो हमको ए प्राप्त होता है और इसको बोलते हैं वर्गसम नियम और इसको बोलते हैं इंगलिज में आइडेम पोटेंट लॉ और एक अंतिम नियम है अगर ए का यू के संही सम्मिलन किया जाए तो ये यू प्राप्त होता है इसको बोलते हैं यू का नियम यू का नियम लॉ आफ यू तो इस पकार ये सभी गुंधम सम्मिलन के हो गए उमीद है आपको सम्मिलन अच्छे से समय में आ गया होगा अब हम लोग सर्वनिस्ट देखेंगे तो देखेंगे इसमें लिखेंगे समूच्यों का समूच्यों का सर्वनिस्ट सर्वनिस्ट इसमें लिखेंगे इंटर्सेक्शन आफ सेट्स इंटर्सेक्शन आफ सेट्स तो इसकी परिभासा देख लेते हैं माना A और B A और B दो समूच्य हैं तो समूच्य समूच्यों A और B A और B के सर्वनिस्ट के सर्वनिस्ट का सर्वनिस्ट वे समूच्य होंगे वह समूच्य होता है वह समूच्य होता है जिसमे जिसमे समूच A और B के A और B के उभयनेश्ट अव्यो हो ठीक ना तो इसमें देखे एक एक जामपल ले लेते हैं अच्छे समझना जाएगा A बराबर एक, दो, तेन, चार, पांच ठीक ना यह लिख लिया अब देखे इसमें एक समुच और ले ले लेते हैं तेन, चार यहां लिख लेते हैं चार, पांच, छे ठीक ना देखे इसको दिखाते कैसे इसे इसे A सरणिस्ट यह उल्टा यू होता है से प्रकट करते हैं या प्रदर्सित करते हैं से प्रदर्सित करते हैं ठीक ना तो अगर दो समुच ले लिया देखे A और B तो अब हम अगर A सरुनिस्ट B अगर ग्यात करें तो हम क्या लेंगे समुच A और B के सरवनिष्ट, देखिए जो सरवनिष्ट लिया वह समुच होता है जिसमें समुच A और B के उभेनिष्ट अव्यों होने चाहिए मतलब इन दोनों समुच्चें में जो उभेनिष्ट है, तो देखिए इसमें 4 है, यहां 4 है तो हम यहां 4 लिख लेंगे 5 है, 5 है तो यहां 5 लिख लेंगे ठीक न, तो इस प्रकार A सरवनिष्ट B हमको यहां 4 और 5 दो अव्यों प्राप्थ हुए जो इन दोनों समुच्चों के उभेनिष्ट अव्यों है ठीक न, अब देखिए इसको लिखते हैं अगर इसको सरवनिष्ट फॉर्म में ठीक न, समुच्च निमार रूप में लिखना चाहें या गड़ितीय रूप में लिखना चाहें तो देखें गड़ितीय रूप में क्या होता है गड़ितीय रूप में लिखेंगे A सरवनिष्ट B बराबर यक्स यह यक्स इस प्रकार है कि यक्स अव्यो हो A का और ठीक ना और यक्स अव्यो हो B का ठीक ना यहाँ देखिए और लगाएंगे क्योंकि यह जो 4 है यह इन दोनों समुच्चे में होना जरूरी है और 5 इन दोनों समुच्चे में जरूरी है इसलिए यहाँ पर यह उभे निस्ट में यह आया है ठीक ना यह सवनिस्ट में आया है तो देखी यहाँ और लगा है A का भी यक्स होना चाहिए और जरूरी है कि यही यक्स B में भी होना चाहिए इसलिए यहां और लगा है ठिक ना मगर सर्वनिष्ट में दोनों में होना ही जरूरी होता है इसलिए यहां पर और लिखते हैं ठिक ना अब इसको हम वेन आरेक में दिखाते हैं तो देखें एक आयत बना लिया, तो आयत के अंदर पहले सारवनिष्ठ यह रहा, यू लिख लिया, ठीजा, और दो समुझे बनाते हैं A, और ये B, A और B, ठीजा, तो अब हम इसमें सारॵनिष्ठ, मतलब जो उभेनिष्ठ पाथ है, तो ये वाला उभेनिष्ठ पाथ है, ठीजा, ď का भी ये भाग है, और B का भी भाग है, त तो यह हो गया A intersection B हो गया थी ना तो अब इसका देखे परिभासा हो गया उदारण से समय में आ गया इसको गडिते रूप में या समुझ निर्मार रूप या set builder form में भी लिख लिया और इसका वेन आरेक में परदसित कर लिया अब इसके कुछ गूंधरम है उसको भी देख ल सबनिष्ट B ज्याद करें या B सबनिष्ट A ज्याद करें तो सेम मानाएगा है ना बराबर मानाएगा तो इसको बोलते हैं जैसे पहले बता है क्रम वी निमेता क्रम वी निमेता मेता नियम ठीक ना तो इसको बोलते है कम्यूटेटिल लॉप इसके पहले बाले में लिखा ह देखे अब सिकंड में हैं तो इसको लिखेंगे A सवर निष्ट B सवर निष्ट C ठीट पले इन दुनों का सवर निष्ट निकाल लिए फिन के संग निकाल लिए तो वही मानागा जैसे A सवर निष्ट B निकालते हैं फिर इसके बाद सवर निष्ट C करते हैं तो इसको बोलत commutative law इसको associative law associative law और थर्ड में लिख लेते हैं अगर A का 5 के संग सर्वनिष्ट ग्याद करें तो हमको यह 5 ही प्राप्त होता है इसी प्रकार अगर A का U के संग समिष्टी समुझ के संग अगर समिष्टी ग्याद करें तो हमको यह A प्राप्त होता है ठीक ना तो इसको हम लोग कहते हैं 5 एवा U कानियम ठीक ना 5 के संग समिष्ट समिष्ट का मतलब होता है जो दोनों समुझे में हो तो यहां रिक्ट समुझ है यहां भी कोई भी समुझ है जो अरिक्ट है तो इनमें तो common क्या है उभेनिष्ट क्या है तो रिक्ध ही उभेनिष्ट है इसलिए यहां 5 प्राप्त हो जाता है और अगर U समिष्टी समुझ मतलब सबसे बड़ा समुझ है और यह इसका उप समुझ है तर इन दुनों का उभेनिष्ट निकालें तो यह ही उभेनिष्ट प्राप्त होगा तो इसमें यह हो गया अब चौथा देखते हैं तो देखेए इसमें क्या होता है अगर A U है न समुझ निकालें B A सम्मीलन B सम्म णिष्ट C तो इसका क्या होगा देखिए तो A होगा A union B सर्वनेश्ट A union C इसको प्रेकर में वैसे भी डाल सकते हैं तो देखें क्या हो गया इसको Buntan का नियम बोलते हैं या वितरन वितरन या Buntan का नियम ये हो गया Buntan का नियम इसको बोलते हैं distributive law distributive law ठीड़ा distribute होता है तो देखे इसको लिख लेंगे देखें यहाँ पर क्या हुआ यह जो U है U वित्रित हुआ किस पर यह सवनिष्ट पर हुआ तो यहाँ लिखेंगे यहाँ U वित्रित होता है सवनिष्ट पर ठीड़ा देखें यह हो गया यह सवनिष्ट हो गया तो यह U वित्रित होता है सवनिष्ट पर इसी परकार और लिख लेते हैं यहाँ पर अगर union यहाँ union लिख लिया यहाँ सवनिष्ट लिखते हैं तो A सवनिष्ट B union C ठीड़ा तो इसको ओपन करेंगे तो क्या आएगा A सवनिष्ट B और Union A सवनिष्ट C ठीड़ा यह वित्रन का नियम होता है तो इसमें यहाँ क्या हो गया तो यहाँ देखें क्या हो जाता है यह सवनिष्ट बित्रित होता है बित्रित होता है U उपर ठीना तो इसको ध्यान रखिएगा तो इस पकार ये समुच्चों के सर्मिष्ट के सभी गुर्ण धर्म हो गए देखे इसमें एक ठाट नोट है उसको नोट कर लेते हैं देखे यदि समुच्च A और B ऐसे समुच्च है कि अगर हम इनका A सर्मिष्ट B ग्याद करें और हमको एक रिक्ट समुच्च मिले मतलब A और B में कोई भी उभेनिष्ट अव्यों न मिले हना रिक्ट समुच्च मिल रहा है तो इसका मतलब हुआ A और B दोनो इसको डिस जॉइंट सेट बोलते है तो इसका वेन आरेक बना देते है देखे यह हो गया वेन आरेक एक आयत बना लिया एक समुच्च यह लिया A और एक समुच्च लिया यह B ठीच ना तो इनके कोई भी अव्यों उभेनिष्ट नहीं है इसलिए दूर दूर है यह ठीच ना तो A और B हो गया तो इसको बोलेंगे यह डिस जॉइंट है ठीच ना A सर्वनिष्ट B बराबर यह 5 हो गया ठीच ना तो अगर हम इसका सर्वनिष्ट ग्याद करें A सर्वनिष्ट B तो देखे हमको A और B में कोई भी उभेनिष्ट अव्यों नहीं प्राप्त हो रहे है इसलिए हम इसको यहां पर फाई लिख देते है ठीच ना तो इस परकार हमको पता चला कि समुझ A और B और संयूक्त समुझे है मतलब डिस जॉइंट सेट है अब हम देखते हैं समुझे का अंतर तो लिखते हैं समुझे का अंतर समुच्यों का अंतर इसको लिखते हैं difference of difference of sets ठीना तो लिखते हैं इसमें परिभासा क्या होती इसकी लिखेंगे माना A और B दो समुच्य है तब A और B के अंतर A और B के अंतर काप A और B A और B का अंतर उन अवियों का उन अवियों का समुच्य होगा समुच्य होगा जिसमें जो A में हो किन्तू B में न हो थिक ना देखें क्या ची लिखा है वह इसको देख लेते हैं पहले हाँ लिख लेते हैं इसको जबकी जबकी A और B A और B इसी करम में में हो थिना A और B और इसको देखें लिखते कैसे हैं इसको लिखें A माइनस B थिना इसे A माइनस B से प्रदर्शित करते हैं थिना तो देखें जैसे एक उदान ले लेते हैं माल लिया एक समुच A में 2 5 7 8 और 10 थिना ये अवेव हैं यहां B लिख लेते हैं तो B लिख लिया 7 5 और 8 तो यहां पर हमको A माइनस B क्या प्राप्त हो जाएगा तो इसमें देखिए वो सभी अवेव जो A में है किन्तु B में न हो तो देखे क्या है B में कौन कौन से है इनमें से इसको नहीं लिखेंगे देखे 2 B में नहीं है तो यहां 2 लिख लिया 5 वहां 5 है तो नहीं लिखेंगे 7 वहां भी है तो नहीं लिखेंगे 8 वहां भी है तो नहीं लिखेंगे 10 B में नहीं है इसलिए हमने लिख लिया मतलब वो A के वो अव्यो जो B में नहीं हो ठीक ना तो A में जो भी जो B में नहीं थे उनी उनी को नहीं लिख दिया ठीक ना एक गुदान और लिख लेते हैं जैसे C लिखा हुआ है C में है A, E, I, O, U और D में लिख लिया I, O, U ठीक ना तो अब हमको C मानस D क्या पराप्त होगा तो देखे C मानस D होगा जो C में हो किंतु D में न हो तो देखे D में A, C में है मगर D में नहीं है तो हम यहाँ लिख देंगे E, C में है मगर D में नहीं है तो E लिख लिया I, वहाँ भी है O, वहाँ भी है U, वहाँ भी है तो अब उसको नहीं लिखेंगे तो इस प्रकार C मानस D हमको पराप्त हो गया तो यह हो गया यहां एक A और यह B लिया ठीना, यह हो गया A समूच, यह हो गया B समूच, तो अगर हमको A-B निकालना है देखे A-B, मतलब A की वे सभी अवियो जो B में न हो इसका मतलब यह हो गया हमारा देखे यह हो गया यह वाला चीज ठीना, तो यह हो गया देखे, यह जो है यह A का वो भाग है जो B में भी है ठीना, इसलिए हमने इसको चाहिंगेत नहीं किया, तो इस पकार यह A-B प्राप्त हो गया और अगर हमको B-A ही प्राप्त करना है, तो उसको भी देख लेते हैं देखे, एक समुझ यह A A-B हो गया A-B-U अब इसमें B-A देखे, क्या होता है B-A बराबर मतलब B के वो अवे हो, जो A में नहों तो देखे, B के पूरा अवे हो B का है इसमें यह वाला पोर्षन A में भी है इसलिए इसको चाहिंकित नहीं करेंगे को B-A प्राफ्ट हो गया तो इस ग्राब से इतना समया गया कि A-B बराबर नहीं होता B-A ठीना, तो इसको आप ध्यान रखिएगा अब देखे, इसके बाद एक नोट है उसको देख लेते हैं देखे, एक आयत बना लेते हैं है न, समिस्टी समुच और ये हो गया A और B समुच A बना लिया B बना लिया और U अगर हम इसमें A-B दिखाएं तो देखे, ये A-B होता है ठीना, जैसे अभी हमने उपर बताया तो ये हो गया A- ये B हो गया A-B इसी प्रकार ये B-A हो जाएगा ठीक न? तो ये हो गया B-A ये हो गया B-A और ये जो पोर्षन है ये उभेनिस्ट पोर्षन है A-7-B है ठीक न? अगर इन तीनों सेट को ठीक न? देखे जैसे ये है ये एक सेट A-B है ये B-A है और ये A-B है अगर इनका अलग अलग सबको तीनों को देखे हैं तो इसका अभी I-A इसमें नहीं है मतलब ये तीनों समुचे जो बनेंगे वो असंयूट समुचे बनेंगे मतलब डिस जोएट सेट को कहलाएंगे तो लिखेंगे यह नहां.